नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ अवंती फीड्स के बारे में, जो कि ये लगभग तीन सौ छप्पन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे गिरावट की बात करें तो लगभग तीन परसेंट गिरावट है, ग्यारह रुपये की गिरावट आपको देखने को मिली। अगर हम यहाँ पे चार्ट पे बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मंथली चार्ट में क्या ज़बरदस्त इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं कंटिन्यू इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, अभी तो और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। लेकिन ये चीज़ आप नोट करिएगा कि ये जब ज़्यादा बड़ी-बड़ी कैंडल आपको दिखे ना गिरावट में, तो आप समझ जाइएगा कि बस यहीं पे, यहीं कुछ जगह पे ये स्टॉक रुकने वाला है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ ऐसे लेबल हैं कि वो एक बॉक्स ट्रेडिंग करेगा। देखिए हाल फिलहाल में ये लगभग पाँच सौ तीस का हाई लगभग बनाया, फिर उसके बाद यहाँ से ये फिर करेक्शन, और इसका जो चार सौ रुपये का सपोर्ट का लेवल था वो इसने तोड़ दिया। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देखिए, अगर मैं मंथली चार्ट लगाऊं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, थोड़ा सा अगर मैं छोटा करूँ तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि ये जो कैंडल है इसकी, अब ध्यान से देखिएगा, ये जो कैंडल है इसकी जो लो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये 2019 में कोविड नाइन्टीन के टाइम में जब लो बनाया था इसने दो सौ तिरपन रुपये का, घबराइए मत, इतना ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। जो इसका एक सपोर्ट का लेवल है वो लगभग तीन सौ पचास रुपये का जो यहाँ है ना, तीन सौ चालीस और तीन सौ पचास के आसपास, ये बड़ा सपोर्ट का लेवल है, वहीं पर जाके ये रुक सकता है। अगर उससे भी ज़्यादा करेक्शन हुआ तो ये तीन सौ रुपये के ऊपर जाके रुक सकता है। लेकिन यहाँ से एक बाई बैक आपको बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये इंडिया की नंबर वन कंपनी है झींगा फीड्स में, ठीक है ना। इसके अलावा या इसके इर्द गिर्द कोई भी कंपनी ऐसी नहीं है कि जो इसकी टक्कर दे सके। नाम है अवंती फीड, आपको फीड से ही समझ में आता है कि ये फीड वाली कंपनी है। और झींगा जो मछली पालन होता है ना झींगा का, उसकी ये फीड बनाने वाली कंपनी है। तो आप समझ सकते हैं कि इतना ज़बरदस्त इस स्टॉक में अगर करेक्शन दिखा है तो तेज़ी भी आपको दिखी है। देखिए जब करेक्शन बना था लगभग तीन सौ रुपये के आसपास कोविड नाइन्टीन में, तो फिर उसके बाद ये लगभग सात सौ अस्सी के करीब ये स्टॉक गया, फिर वहाँ से करेक्शन हुआ, फिर एक बार तीन सौ रुपये से थोड़ा नीचे गया, लगभग ढाई सौ रुपये तक पहुँच गया था। फिर उसके बाद इस स्टॉक में लगभग पाँच सौ, सॉरी, छः सौ, साठ सत्तर के करीब यहाँ पे ये स्टॉक आया और फिर से इस स्टॉक में आपको करेक्शन देखने को मिला। तो देखिए फिर से एक सपोर्ट लेवल पे आया और लगभग तीन सौ, सॉरी, चार सौ पच्चीस रुपये, चार सौ के लेवल पे ये सपोर्ट लिया। फिर से इस स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिली लगभग चार सौ, पाँच सौ तीस रुपये की।
अब वहाँ से ये अगर करेक्शन लेके आ रहा है तो आप समझिए इस स्टॉक में और भी गिरावट अगर होती है तो देखिए जो एक लेवल देखा जाता है वो लगभग 340 और 350 के आसपास है। अगर यहाँ ये नहीं रुकता है तो सेम लेवल ये आपको तीन सौ रुपये के आसपास जान रहा है, ठीक है ना। तो देखिए आप घबराइएगा नहीं, आप वेट करिए, सेल नहीं करिएगा। क्यों? क्योंकि इसके पीछे बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इस स्टॉक में कितना ज़बरदस्त क्लेरिफिकेशन दिया हुआ है। देखिए अभी ये अवंती फीड में आप देख सकते हैं कि लीडिंग कंपनी है, लीडिंग प्रोवाइड करती है जो कि हाई क्वालिटी फीड, ठीक है ना। और ये टेक्निकल सपोर्ट भी बेस्ट टेक्निकल सपोर्ट है और फार्मर के साथ भी इनका अच्छा खासा है, जो कि फार्मर भी ग्लोबल मतलब पूरा जगह पे यही सब बोलते हैं कि अच्छी क्वालिटी का फीड्स है, ठीक है ना। और अगर हम इस प्रोडक्ट की बात करें तो देखिए अपने डोमेस्टिक में, खाली डोमेस्टिक मतलब खाली इंडिया में 45% तक का बिजनेस है, ठीक है ना। तो आप ये समझिए कि अपने खाली इंडिया में जो 45% तक खाली अपने इंडिया से कमाई होती है इस फीड्स को। तो देखिए अगर हम इस स्टॉक की मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो चार हज़ार नौ सौ छिहत्तर करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पीई की अगर बात कर लें तो लगभग 19 के पास इस स्टॉक का पीई है। और आरओई अगर हम बात करें तो देखिए आरओई लगभग 11.7 है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और ईपीएस अर्निंग पर शेयर ये भी बहुत ही बढ़िया है, लगभग आप यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह पॉइंट टू रुपये, मतलब अट्ठारह रुपये से ज़्यादा है, ठीक है। प्रमोटर भी होल्डिंग बढ़िया है, यहाँ पे लगभग आपको 43.3% देखने को मिल रहा है। गिरवी रखा हुआ शेयर कुछ भी नहीं है और थोड़ा सा बहुत ज़्यादा कर्जा है, मात्र साढ़े तीन करोड़ का, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा कैश फ्लो में देखने को मिल रहा है कि इस बार कैश फ्लो बहुत ज़्यादा माइनस है, लगभग 267 करोड़ का, लेकिन कोई घबराने की दिक्कत नहीं है क्योंकि ये कंपनी लगभग एनुअल में जो जितना कमाती है 245 करोड़ का एनुअल में इसका इनकम है। और क्वार्टरली की अगर हम बात कर ले तो 67 के करीब यहाँ पे 67 करोड़ के आसपास ये कंपनी क्वार्टरली में कमा लेती है। देखिए 10 साल में रिटर्न आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि हर 10 साल में ये लगभग जो आज से 10 साल पहले इन्वेस्ट किया होगा लगभग 43% का हर एक 10 साल आप 10-10 साल 10-10 साल करके आप काउंट करते जाइए उतना है। देखिए वन ईयर में थोड़ा माइनस देखने को मिल रहा है, थ्री इयर्स में और फाइव ईयर में, क्योंकि स्टॉक बहुत ही ज़्यादा गिर चुका है। आप यहाँ पे अगर चार्ट देखेंगे मैक्सिमम का तो आपको समझ में आएगा बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब ये स्टॉक लगभग हज़ार रुपए के आसपास जाके और वहाँ से ये करेक्शन हुआ है। और देखिए किस तरीके से ये स्टॉक स्टार्ट हुआ था 2006 से और अभी इस स्टॉक की सिचुएशन क्या बनी हुई है। तो देखिए ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे लॉस हो रहा है तो बेच के निकल जाएं, ऐसा कुछ नहीं करिए। आप वेट करिए सही वक्त का। अगर आपको और भी सस्ते में मिलता है तो आप वहाँ पे एवरेज करिए, ठीक है, क्योंकि इस स्टॉक में भारी वॉल्यूम ट्रेड हो रही है, मतलब माल ज़बरदस्त उठाया जा रहा है और जल्दी इस स्टॉक में आपको पिकअप देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त माल उठाया जा रहा है। और देखिए अगर हम देखिए मैंने इस स्टॉक को मेरे एक मतलब एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने ऐसा बोला कि चंदन भाई इसके ऊपर वीडियो बनाओ, और उनका कुछ जो बाइंग है थोड़ा अच्छा खासा मतलब माइनस हो रहा है, तो उन्होंने बोला कि चलो ठीक है आप एक बार वीडियो बनाओ तो बताओ मेरे को कैसे क्या है। तो देखिए मैंने हर एक जगह से इसका जो प्रॉफिट निकाला, मैंने एनुअल प्रॉफिट निकाला, क्वार्टरली नहीं निकाला, मैंने एनुअल निकाला, जो कि अगर हम बात करें 2011 में तो मात्र 4 करोड़ का आ, अपना नेट प्रॉफिट था। और धीरे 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 बढ़ते बढ़ते इस कंपनी ने बहुत ही ज़बरदस्त पिकअप ले लिया। क्योंकि आप अगर बात करें तो 2018 में लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस कंपनी ने चार सौ करोड़ का नेट प्रॉफिट किया, जो कि 2011 में इसने मात्र 4 करोड़ का प्रॉफिट किया था। देखिए 2019 में आप सभी लोगों को पता है कोविड में था, 2020 में सिचुएशन वही थी, 2021 में भी वही थी। तो ऐसी सिचुएशन में फिर भी 307 करोड़, तीन सौ छियासी करोड़, लगभग थ्री नाइन्टी सेवन करोड़, तो इतना मतलब बहुत ही ज़्यादा। और इस बार मार्च 2022 में इसकी जो रेवेन्यू है घट के बहुत, मतलब जो नेट प्रॉफिट है घट के बहुत ही ज़्यादा कम आ गई, लगभग 245 करोड़ के आसपास। तो ऐसा नहीं है कि अभी बढ़ेगा नहीं, अभी इस बार और भी ज़्यादा आपको बढ़ने का चांस है और बढ़ेगा भी अच्छा, और आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। देखिए कभी भी कोई कंपनी होती है जब स्टार्टिंग होता है तो थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम होती है, जब वो ग्रोथ एक बार कर जाती है ना अच्छे सेगमेंट में, अच्छे एक सिचुएशन में, तो थोड़ा बहुत ही अच्छा उसको परफॉर्मेंस मिलता है, ठीक है ना। तो वही मैं बोल रहा हूँ, इसके टक्कर में कोई भी आजू बाजू में नहीं है। और आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जो ग्रोथ हुई है ईयर ऑन ईयर, ठीक है ना, ईयर ऑन ईयर, वो बहुत ही अच्छे काबिल एक तारीफ आप समझ लीजिए, ठीक है। और देखिए थोड़ा सा चीज़ें आप यहाँ पे आप अगर नज़र डालें शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, क्योंकि जो शेयर होल्डिंग पैटर्न होता है ना वो भी बहुत ही मज़ेदार चीज़ होती है। देखिए 2019 में जो प्रमोटर की होल्डिंग थी 43.67, थोड़ी सी घट के यहाँ पे 43.28% हुई है। जो एफ आई की होल्डिंग थी वो लगभग लगभग थोड़ा बहुत घटी है। जो डी आई की होल्डिंग है वो बढ़ के बहुत ही ज़बरदस्त हो गई, लगभग 8.72% के आसपास। और जो गवर्नमेंट की जो होल्डिंग है वो सेम वही है, पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी सी यहाँ पे आपको कम देखने को मिली है, लेकिन यहाँ पे डी आई दबा के माल खरीद रहे हैं। ये 2022 से दबा के माल खरीद रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि डी आई अगर माल खरीद रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ लफड़ा है, मतलब ज़बरदस्त इस स्टॉक को लेके जाएंगे। और अभी तो जो गिरा रहे हैं, गिरा के जो खरीदारी करने का इनका तरीका है कि जो बहुत दिन से लेके बैठे थे वो डर जाएं और माल हम खींच लें, ठीक है। देखिए इस कंपनी में मेरे को कहीं भी कोई तकलीफ़ नहीं दिखी है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो स्क्रीनर डॉट कॉम है बहुत ही बड़ी एक वेबसाइट है, और वहाँ भी यहाँ पे देखिए सीधे सीधे बोल रहे हैं कि ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। फिर उसके बाद ये बोल रहे हैं कि जो डिविडेंड पे आउट करती है वो भी ठीक ठाक है, ठीक है। और इनका जो कंपनी का जो ग्रोथ है वो भी बहुत ही बढ़िया है। देखिए जो प्रमोटर की होल्डिंग है थोड़ा बहुत इन्होंने कुछ zero point four zero percent का जो बेचा, वही थोड़ा इनको मतलब ये दिखा कि भाई अगर कंपनी गिर रही है तो इसका मतलब नहीं है कि प्रमोटर को बेचना चाहिए, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें होती है। देखिए प्रमोटर के पास तो वो कुछ ना कुछ वजह रही होगी इसीलिए उन्होंने बेचा होगा, लेकिन अभी तो होल्डिंग बहुत है, थर्ड फोर्टी थ्री परसेंट है। तो यहाँ पे भी आप देख लीजिए जो कि मेजोरिटी शेयर होल्डर तो यही है, मेजोरिटी शेयर होल्डर तो अभी प्रमोटर ही है, क्योंकि उतना ज़्यादा तो शेयर किसी के पास है नहीं कि आ, कोई प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो देखिए आप अगर आपके पास अगर Avanti Feeds है का अगर शेयर है तो आप बने रहिए, और अगर अगर आपके पास नहीं है तो यही मौका है अच्छे माल उठाने की, क्योंकि बहुत ही गिर चुका है ये स्टॉक। अभी से अगर आप धीरे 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 करके अगर आप माल उठाएंगे तो थोड़े समय में आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा, बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आप एक नोट करिए और आप बस खाली वॉच करते रहिए कि अच्छा एक लेवल मिले तो मैं वहाँ पे माल उठाऊँ, या तो अगर मेरा पहले से पड़ा हुआ है माल तो मैं उस स्टॉक में माल खरीद के उसको थोड़ा सा एवरेज में कर लूँ, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। Okay, thank you friend.